तो आप सभी का फिर से स्वागत है मेरी नई वीडियो में और आज हमसे देखेंगे LINEAR REGRESSION को कैसे इम्प्लीमेंट करें। पिछले वीडियो में हमने देखा है कि LINEAR REGRESSION क्या होता है, regression क्या होता है, लॉजिस्टिक और लीनियर में फ़र्क क्या होता है, और मल्टीपल लीनियर क्या होता है और सिंपल लीनियर क्या होता है। आज इस वीडियो में हम LINEAR REGRESSION और सॉरी simple LINEAR REGRESSION और multiple LINEAR REGRESSION को इम्प्लीमेंट करेंगे। हम इम्प्लीमेंट करेंगे गूगल कोलैब में। तो और सब कुछ मैं वीडियो के अंदर बताता हूँ। चलो बिना टाइम वेस्ट करे चलते हैं। तो ठीक है भाई, जैसे मैंने अभी बताया कि हम गूगल कोलैब यूज़ करेंगे, मतलब तुम चाहे तो विजुअल स्टूडियो कोड, पाईचार्म या एनाकोंडा से जुपाइटर वगैरह कुछ कुछ भी यूज़ कर सकते हो, पर मैं गूगल कोलैब इसमें यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि एक तो गूगल कोलैब में तुम्हारे पीसी में क्या हार्डवेयर है क्या कुछ है उससे फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है, बस तुम्हारे पे इंटरनेट होना चाहिए और लैपटॉप होना चाहिए, तुम गूगल कोलैब यूज़ कर सकते हो। तो उसमें सारे मशीन लर्निंग और डीप लर्निंग की लाइब्रेरीज इंस्टॉल्ड होती है, पिप इंस्टॉल नहीं करना पड़ता, बस इंपोर्ट करना पड़ता है, और गूगल ड्राइव में तुम आराम से सेव कर सकते हो। इसलिए हम इसमें यूज़ करेंगे गूगल कोलैब। ओके, हाँ मैं जी डी एस सी को इसलिए गूगल को वो नहीं कर रहा सपोर्ट, बस मुझे अच्छा लगता है, मतलब ये मशीन लर्निंग के लिए इट इज़ इनफ। ओके, तो पहली चीज़ है simple LINEAR REGRESSION. मैंने बताया था तुम्हें दो टाइप के LINEAR REGRESSION होते हैं, सिंपल और मल्टीपल। तो अभी हम पहले लीनियर देखते हैं फिर मल्टीपल देखते हैं। मल्टीपल में कुछ ज़्यादा फर्क नहीं होता, बस वाई बदले और सब सेम होता है, ठीक है। <coughs> हाँ, बस सीधे तुम गूगल खोल लो, गूगल में डाल लो कोलैब, गूगल कोलैब, ओके। यहाँ पे न्यू नोटबुक पे क्लिक करके नई नोटबुक बना लो। फिर सबसे ऊपर तुम डाल दो नाम अपने नोटबुक का, या हाँ यहाँ पे नाम डाल दो। नाम डाल दिया मैंने simple L R, L R for LINEAR REGRESSION. Okay, अब यहाँ पे सबसे पहले मैं करूँगा लाइब्रेरी से इंपोर्ट, ठीक है। इस चीज़ के लिए हमें, अगर तुम कुछ और यूज़ करो तो तीन चीज़ें पिप इंस्टॉल करनी पड़ेगी। नमपाई मैथमेटिकल चीज़ों के लिए यूज़ होता है, साइकिट लर्न, वो एस के लर्न या साइकिट लर्न कुछ भी कह लो, मशीन लर्निंग की चीज़ें मिलेगी उसमें से, मशीन लर्निंग के एल्गोरिदम्स मिलेंगे और मतलब इवेल्युएशन के मेथड्स मिलेंगे और मैटप्लॉटलिब ऑफ कोर्स हमें ग्राफ्स को प्लॉट करना पड़ेगा, ठीक है। तो <coughs> अभी चार चीज़ें इंपोर्ट करी है। एक पूरा नमपाई इंपोर्ट करा, एक matplotlib dot pyplot as PLT import वो इंपोर्ट करा है, ठीक है। उसके बाद हमने एसके लर्न में से मॉडल सिलेक्शन में से ट्रेन टेस्ट स्प्लिट किया है। ये हमारे डेटा को टेस्ट और ट्रेनिंग में अलग अलग डिवाइड कर देता है, हमें खुद से नहीं करना पड़ता, ठीक है। ऑल्दो डेटा साइंस में बताया कैसे खुद से करते हैं, बट ये कर लेगा, ठीक है। उसके अलावा क्या बोलते हैं, लीनियर मॉडल में से ऑफकोर्स LINEAR REGRESSION चाहिए हमें, एक ही मॉडल होता है मल्टीपल के लिए भी और इस लाइक तुम्हारा सिंपल के लिए भी, ठीक है। और मैट्रिक्स में से MSE mean square error कि पता चले कि मतलब कि कितना एरर है भाई, ठीक है। उसके बाद हमारा अगला स्टेप होगा हमारा एक्स और वाई बनाना, ठीक है। पहले हमने किया रैंडम सीड को सेट। रैंडम सीड क्या होता है भाई? रैंडम सीड मतलब रैंडम पता है तुम्हें, रैंडम नंबर को मतलब कोई भी रैंडम चीज़ सिलेक्ट करता है, पर रैंडम सीड अगर तुम एक लगाओगे ना, अगर मैंने 42 लगाया तुमने 42 लगाया और हमने रैंडम फंक्शन चलाया तो सेम वैल्यू मिलेगी, सिंपल सी बात है। सेम सीड होगा तो तुम कहीं भी कितनी बार भी करोड़ों बार भी अलग अलग पीसेस से करोगे सेम वैल्यू आएगी। <coughs> सॉरी वो थोड़ी खांसी हो रही है तो उसको मध्य मध्य नजर कह रहा हूँ मैं, छोड़ो, ठीक है ना। हिंदी अच्छी ना इंग्लिश अच्छी है, पता नहीं कैसे बीटेक करके बैठे हैं। हाँ, तो एक्स बनाया हमने कि कोई भी रैंडम नंबर लेंगे हंड्रेड और वन के बीच में से और उसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे। वाई मैंने बनाया कि four plus three into x into सौ और एक के बीच में से कोई रैंडम नंबर लेगा, ठीक है। एक्स वाई बना, खुद बना लो तुम, खुद कुछ भी बनाओ, ठीक है, जो बनाना है बनाओ, और ये तो अपनी मर्जी का होता है। तो इसके बाद हमने, हाँ, अब यहाँ पे हम यूज़ करें ट्रेन टेस्ट स्प्लिट फंक्शन जो हमने यहाँ से लिया है, ठीक है। क्या करेंगे ये ना, पहली बार चार चीज़ें देता है तो तुम्हें चार वेरिएबल यूज़ करने पड़ेंगे, X train, X test, Y train, Y test. और याद रखना इसी इसी ऑर्डर में लिखना कि क्योंकि ये पहले एक्स ट्रेन के लिए डेटा है, फिर एक्स टेस्ट की, वाई ट्रेन की, वाई टेस्ट की, तो इन्हीं ऑर्डर में ये वेरिएबल लगाना। और ये फंक्शन हमारी तीन चीज़, चार चीज़ें डाली हमने, दो डालते तो भी चल जाता, नहीं तीन डालनी पड़ती है, ठीक है। <coughs> पहले तुम्हारा एक्स क्या है, वाई क्या है, टेस्ट साइज क्या है, जीरो पॉइंट टू या जीरो पॉइंट थ्री। अब ये तुम्हें बता क्या रहा है, टेस्ट साइज जीरो पॉइंट थ्री है मतलब सत्तर परसेंट मेरा ट्रेनिंग डेटा है, तीस परसेंट मेरा ये है testing data. Random state forty two है मतलब <coughs> वही है जो तुम्हारा सीड बताया था मैंने, सेम एग्जैक्टली सेम। उसके बाद तो लाइक अब तुम्हें मॉडल लगाना दिखाता हूँ, बन गया मॉडल।
Model equal to linear regression लिख दो, बन गया, खत्म। अब इस मॉडल में फिट कर दो तो मैं एक्स ट्रेन और वाई ट्रेन को तो मॉडल फिट भी कर लिया मतलब लर्न कर लिया इसने एक्स ट्रेन वाई ट्रेन। देख रहे हो कितना ईजी है। मतलब तुम खुद अगर लिखोगे ना, बहुत लंबा कोड आएगा, पूरा मैथ्स का LINEAR REGRESSION लगाओगे, बट ये साइकिट लर्न को यूज़ करके बहुत ज़्यादा ईजी, ठीक है। <coughs> उसके बाद हम तीन चीज़ें करेंगे, वेट। सबसे पहले तो हम करेंगे यहाँ पे प्रेडिक्शन ले लेंगे एक्स टेस्ट की, और फिर एम एस सी कैलकुलेट करेंगे वाई टेस्ट और वाई प्रिंट की में क्या एरर है, और फिर उसे प्रिंट करेंगे, ठीक है। देखो जीरो पॉइंट बहुत ज़्यादा एरर है, पर अब दिखे नहीं तो हम इससे विजुलाइज करेंगे। पर उससे पहले मैं तुम्हें दिखाना चाहता हूँ कि हमारा एक्स और वाई किस फॉर्म में है, तो उसको प्रिंट कर लेते हैं। ये हमारा पहले एक्स आएगा, देखो ये एक एरे की फॉर्म में है, इसमें सिंगल डिजिट है बहुत सारी, और ये भी दूसरा एरे है वाई, ठीक है। तो एक्स और वाई हमारी इस फॉर्म में है, ओके। अब आया प्लॉटिंग का टाइम। सबसे पहले स्कैटर फंक्शन, स्कैटर ग्राफ बनाएंगे, इसमें एक्स टेस्ट और वाई टेस्ट हो गए, ठीक है। ब्लैक कलर के डॉट्स हो गए बहुत सारे एक्स टेस्ट वाई टेस्ट के। अब उसमें हमारी LINEAR REGRESSION की लाइन कैसे जा रही है उसको हम प्लॉट करेंगे एक्स टेस्ट और वाई प्रेड से, जिसका कलर हम ब्लू लेंगे, और इस लाइन की हम लेबल्स को एक्स डाल देंगे, वाई लेवल को वाई डाल देंगे, Simple LINEar REGRESSION डाल के सीधे शो करेंगे। अब ये प्लॉटिंग वगैरह मैंने डेटा साइंस में सिखाई है, तुम जाके वीडियो देख लो, वरना मैं <coughs> बार बार अगर हर वीडियो में बताऊँगा मैटप्लॉटलिब में क्या होता है, कैसे यूज़ कर रहे हो, तो तुम्हारा क्या बोलते हैं टाइम वेस्ट होगा, ठीक है। तो हाँ, ये दिख रहा है कितना गंदा जा रहा है, वो वहाँ से पता चल गया था मेरे को कि एम एस सी गंदा गया है, पर you know visualisation से हमारा ज़्यादा अच्छा होता है, तो तुम्हें मैटप्लॉटलिब और सीबॉर्न अच्छे से आनी चाहिए, ठीक है। अब दूसरी चीज़ इसको ठीक कैसे करें, एक तो हम अगली वीडियोस में देखेंगे कैसे हम और मशीन लर्निंग के एल्गोरिदम्स यूज़ करके इसे ठीक कर सकते हैं। दूसरा, हम इसको डेटा को मशीन लर्निंग के मॉडल के हिसाब से, मतलब जैसे हमने LINEar REGRESSION लिया है उसके हिसाब से ट्यून कर दे, ठीक है, वो डेटा साइंस का पार्ट है। तो <coughs> ये दो चीज़ें हैं, हम डेटा साइंस में के प्लेलिस्ट में सिखा हुआ कि कैसे ट्यून करते हैं, और इस प्लेलिस्ट में सिखा हुआ कि कैसे यूज़ करते हैं मशीन लर्निंग को अलग अलग एल्गोरिदम्स को, ठीक है। अभी की वीडियो के लिए ये बहुत है। अब आएगा multiple LINEar REGRESSION. अब कहोगे वो बिल्कुल सेम है भाई, तो मैं सीधे न्यू नोटबुक खोलता हूँ और ये थोड़ा सा ना, अगर तुम्हें लगता है वैसे मैं कोशिश करता हूँ कि मैं धीरे बोलूँ, देखो, पर वही ना आदत है थोड़ी थोड़ी करके निकलेगी। तो अगर तुम्हें तेज लगता है ना तो थोड़ी सी स्पीड 0.75 पे कर लिया करो, ठीक है। मल्टीपल एल आर, ठीक है। ये वही हमने म-, यहाँ पे देखो, मैंने उसको पांडस कह रहा हूँ मैं, मैंने मैटप्लोटलिब को यहाँ पे इंपोर्ट नहीं करा। उसका रीज़न एक सिंपल सा ये है कि हम अगर मैटप्लोटलिब यूज़ करेंगे तो हमें ग्राफ प्लॉट करने के लिए यूज़ करके, ठीक है। अब तुम ये बताओ, इसमें ना मैंने एक्स में दो चीज़, दो, दो चीज़ें ली है, ठीक है। मतलब अब तीन चीज़ें हमारे पे, एक वो डिपेंडेंट वेरिएबल, दो इंडिपेंडेंट वेरिएबल। अब तीन चीज़ों का ग्राफ कैसे प्लॉट कर सकता हूँ मैं? ग्राफ तो टू डी होता है, थ्री डी ग्राफ भी होते हैं, बट मुझे टू बी ऑनेस्ट इतने अच्छे से आते नहीं वो प्लॉट करने। टू डी ग्राफ होता है, कोई तुमसे थ्री डी प्लॉट करवाएगा भी नहीं। अगर तुम मैथ स्टूडेंट हो और तुम मैट लैब चला रहे हो तो तुमसे करवाएँगे, बट यहाँ नहीं कराएँगे, ठीक है। क्योंकि थ्री डी तो इसमें हो रहा है, सेवन डी एट डी पच्चीस पच्चीस डायमेंशन होती है भाई, जब तुम डीप लर्निंग में आओगे, मशीन इसके बाद पढ़ा हुआ। तो <coughs> इसलिए अब हम बस हाँ सीखने के लिए जहाँ दो एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल और एक डिपेंडेंट होता है वहाँ ग्राफ प्लॉट करते हैं बस। तो यहाँ पे हमने वही बनाया, एक्स वाई अपने हिसाब से लिए, फिर ये वही है टे, टेस्ट ट्रेन वगैरह वाला फंक्शन, LINEAR REGRESSION फिट किया, प्रेडिक्ट करा, मीन स्क्वायर एरर, सब कुछ। अब मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि क्या क्या चीज़ें अलग है। देखो बिल्कुल सेम है, कहा था मैंने बिल्कुल उसकी तरह होगा, सिंपल LINEAR REGRESSION की तरह। अब चेंज सॉरी चेंजेस रन करके देखो ये एक्स है हमारा, उसमें हमारी एक वैल्यूज थी, इसमें दो दो वैल्यूज है, क्योंकि मुझे दिखाना था कि दो वैल्यू ले सकते हैं। ये हमारा वाई है, सब में एक एक वैल्यू है, और हमारा M S C zero point seven पहले से भी ज़्यादा है, तो मतलब फेल तो कर गया हमारा मॉडल। तो हम क्या करेंगे, या तो डेटा साइंस यूज़ करेंगे या अलग एल्गोरिदम यूज़ करेंगे। डेटा साइंस कैसे यूज़ करनी है वो डेटा साइंस के प्ले लिस्ट में सिखाऊँगा, और, और सारे मॉडल्स अभी इसके बाद में जैसे लॉजिस्टिक करेंगे, वो क्लासिफिकेशन क्या होता है, कि क्यों यूज़ करते हैं और कैसे करते हैं उसमें सिखाऊँगा। और उसके अलावा और भी आएगा एस वी एम वगैरह, ये मॉडल कहाँ पे ठीक हुआ, ठीक है। तो ट्यून रहो भाई, सब्सक्राइब कर दो, शेयर कर दो यार, फैला दो तेरे भाई का नया चैनल है तुम्हारे, ठीक है। मेरी चमकादड़ सेना बनाओ, बहुत लंबा नेटवर्क बनाओ। और चलो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, ज़्यादा खींचते नहीं है, हो गया बारह मिनट हो गए भाई। तो चलो मिलते हैं अगली वीडियो में, राम राम भाई, सब खैर।